राम राम संगवारी हो, मैं ऋषि साहू UDAAN IAS ADMINISTRATIVE ACADEMY के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग के द्वारा 5 नवंबर 2020 को आयोजित की गई परीक्षा सहायक प्राध्यापक के संभावित उत्तर की। प्रश्न आया हुआ था इस परीक्षा में कवच के विषय में सही क्या है। कवच कोरोना काल में सरकार के द्वारा बनाया गया एक मोबाइल ऐप था और इसके विषय में पूछा गया है, कूट के माध्यम से पूछा गया। आंसर आपको कूट के माध्यम से देने हैं। इसमें पहला कूट था, यह छत्तीसगढ़ शासन द्वारा कोरोना संकट के समय निर्मित एक मोबाइल ऐप है, सही है। यह शासकीय परामर्श, आदेश और जानकारियां देता है, ये भी सही है। इस ऐप के माध्यम से घूमने के लिए ई पास प्राप्त किया जा सकता है, ये भी सही है। आवश्यक वस्तुओं के लिए घर पहुंच सेवा उपलब्ध कराता है यह एप्लीकेशन, ये भी सही है। इस प्रकार चारों कथन जो है वो सही है, तो आपका उत्तर होगा डी। प्रश्न आया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सी गुफा तीरथगढ़ जलप्रपात के निकट स्थित है? तीरथगढ़ जलप्रपात बस्तर में है। अब बस्तर में जो भी गुफा होगा इसके निकट होगा। देख सकते हैं आप ऑप्शन, सीता बेंगरा नहीं होगा, सरगुजा में है। हाथी गुफा भी नहीं होगा, ये भी सरगुजा में है। कुटुमसर ये बस्तर में, आंसर आपका होगा सी। जोगीमारा ये भी सरगुजा में है, आंसर है सी। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से कवि खंडेराव की कृति है? आंसर है इसका डी, राधा विनोद जो कृति है वो कवि खांडेराव की कृति है, जो भक्तिकालीन कवि है। प्रश्न है, किस वंश के शासक ने जगदलपुर का दलपत सागर बनवाया था? एक तालाब है बहुत बड़ा जगदलपुर में, उसका निर्माण किस वंश के शासक ने किया था? इसका आंसर है बी, काकतीय। प्रश्न है, काले ग्रेनाइट से निर्मित नंदी बैल किस स्थान पर पाए जाते हैं? आंसर है इसका दंतेवाड़ा का बारसूर, ए। प्रश्न है, सर्व शिक्षा अभियान के संबंध में सही क्या है, ये पूछा जा रहा है आपको, और ये भी कूट के माध्यम से आपको बताना है। पहला कथन है, यह केंद्र प्रायोजित राजीव गांधी शिक्षा मिशन द्वारा संचालित है, सही है, केंद्र प्रायोजित राजीव गांधी शिक्षा मिशन का यह हिस्सा है। दूसरा है, यह 6 से 14 वर्ष के बच्चों को शिक्षा उपलब्ध कराता है, यह भी सही है। तीसरा है, शिक्षकों को प्रोत्साहित करने के लिए पुरस्कृत किया जाता है, यह भी सही है।
चौथा कथन है, मध्यान्ह भोजन योजना हेतु आवश्यक सामग्री उपलब्ध कराई जाती है। नहीं, इसके तीन शुरू के कथन सही है, मतलब आंसर होगा आपका सी। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी छत्तीसगढ़ की मुख्य जनजाति है? हम पढ़ते हैं छत्तीसगढ़ की जनजाति एवं संस्कृति, तो वहां पढ़ते हैं गोंड प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है जिसकी जनसंख्या सर्वाधिक, आंसर होगा डी। प्रश्न है, भैंसादरहा झील में निम्नलिखित में से कौन सा जानवर पाया जाता है? तो हम पढ़ते हैं ये भैंसादरहा कांगेर नदी में पड़ता है और यहाँ संरक्षण हो रहा है मगरमच्छ का, तो आंसर होगा आपका बी। प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में किस दिन प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन का आयोजन किया जाता है? ये अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन होता है डोंगरगढ़ के प्रज्ञागिरी की पहाड़ी में और प्रतिवर्ष इसका आयोजन होता है और ये हर साल आयोजित होता है 6 फरवरी को और इसका 2020 में आयोजन था सत्ताईसवां सत्ताईसवां अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन हुआ डोंगरगढ़ के प्रज्ञागिरी की पहाड़ी में। तो 6 फरवरी मतलब आपका आंसर है बी। प्रश्न आया हुआ है, सबरी मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर है वो है ए, खरौद में स्थित है, जांजगीर चांपा के। प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में लौह अयस्क का सबसे अधिक उत्पादन किस जिले में होता है? उत्तर है इसका दंतेवाड़ा जिला, मतलब डी। प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में हीरा किस जिले में पाया जाता है? तो हीरा पाया जाता है गरियाबंद जिला में, आंसर होगा सी। किस संभाग में सबसे अधिक जिले हैं? पढ़ते हैं हम बस्तर संभाग में सबसे अधिक जिले, जिलों की संख्या वहां सात, तो आंसर होगा आपका डी। प्रश्न है, तीरथगढ़ जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो तीरथगढ़ जलप्रपात कांगेर की सहायक नदी मुनगा बहार पर स्थित है, आंसर है सी। प्रश्न है, पामेड़ अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो जिला आंसर बीजापुर ए। प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में सोयाबीन का उत्पादन किस जिले में सबसे अधिक होता है? इसका उत्तर है राजनांदगांव, ऑप्शन ए। प्रश्न आया हुआ है, छत्तीसगढ़ के किस जिले में औसत वार्षिक वर्षा सबसे अधिक है? तो हमारे पास जो वर्षा का आंकड़ा है वो है आपका वर्ष 2019 का, और इस आंकड़ों के अनुसार सबसे अधिक वर्षा दर्ज किया गया है बीजापुर जिला में, दूसरे नंबर पर नारायणपुर है। अब ऑप्शन में बीजापुर नहीं है इसलिए इसका आंसर होगा सी, नारायणपुर, जहां पर 2027 मिलीमीटर वर्षा दर्ज की गई। प्रश्न अगला है, मड़िया का उत्पादन सबसे अधिक किस जिले में होता है? इसका आंसर है ए, कोंडागांव। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति विशेष पिछड़ी जनजाति नहीं है? तो अबूझमाड़िया हम पढ़ते हैं, बैगा हम पढ़ते हैं, बिरहोर हम पढ़ते हैं, ये सब विशेष पिछड़ी जनजाति है। बस ये ऑप्शन डी, भतरा विशेष पिछड़ी जनजाति नहीं है, आंसर होगा डी। तातापानी किस जिले में स्थित है?
जिला है आपका बलरामपुर, आंसर बी। 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला है, तो हम देखते हैं 27 जिलों में, तो देखते हैं सबसे कम लिंगानुपात रायपुर में है, फिर दुर्ग में है, नौ सौ तिरसठ रायपुर, नौ सौ छियासठ है आपका दुर्ग। उसके बाद आता है कोरिया नौ सौ अड़सठ के साथ। ऑप्शन आप देख लीजिए, इसमें रायपुर और दुर्ग है ही नहीं, तो आंसर होगा आपका कोरिया सी। प्रश्न है कत्था संयंत्र किस जिले में स्थित है? उद्योग में हम पढ़ते हैं कत्था उद्योग, सरगुजा जिला, आंसर होगा इसका डी। प्रश्न है हरिक नानी बेरा अभियान किससे संबंधित है? तो 2 अक्टूबर 2019 को राज्य सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री सुपोषण योजना का टारगेट है कुपोषण और एनीमिया की स्थिति में सुधार लाना, तो इसका आंसर है आपका बी। प्रश्न आया हुआ है डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना के विषय में सही क्या है? आपको सही बताना है। ऑप्शन दिया हुआ इसमें मृत्यु होने पर परिवार को आर्थिक सहायता नहीं, कुपोषण और एनीमिया का उन्मूलन ये भी नहीं है, 20 लाख रुपए तक चिकित्सा सहायता ये भी नहीं है, स्वास्थ्य बीमा योजना इसका मेन उद्देश्य है, जिसमें आपका जो मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना चल रहा था उसके बदले इसको चालू किया गया है। जबकि आंसर सी जो है ये मुख्यमंत्री विशेष सहायता योजना जिसमें 20 लाख रुपए तक चिकित्सा सहायता दिया जाता है, आंसर है डी। प्रश्न आया हुआ है स्वास्थ्य योजनाओं को सुमेलित कीजिए। स्वास्थ्य योजना इसके लाभार्थी कौन है, एक साइड दिया हुआ है संवर्ग करके और दूसरा दिया हुआ है वो योजना का नाम, और आपको मैच करना है ऑप्शन देख के। ऑप्शन दिया हुआ है आपको इस रूप में ए बी सी डी, उसको मैच करना है। ए को लेते हैं पहले, सुचिता योजना। इस सुचिता योजना का संबंध है थ्री से, मतलब किशोर व बालिकाओं के लिए यह योजना संचालित किया जा रहा है राज्य सरकार के द्वारा। स्वास्थ्य बीमा योजना आम जनता के लिए चल रहा है, सभी आपके लोग इससे लाभ ले सकते हैं। चिरायु योजना ये चल रहा है बच्चों के लिए, और आयुष्मती योजना चल रहा है स्त्रियों के लिए। तो आप मैच कर सकते हैं, ए का क्या बोले थ्री, फिर बी का बोले फोर। देख लीजिए आप, ए का थ्री तो यहाँ दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है, बी का बोल रहे हैं फोर तो फोर यहाँ भी है, यहाँ भी है, मतलब दो ऑप्शन चल रहा है अभी बी और डी। आगे देख लें, सी का चिरायु योजना मतलब बच्चों के लिए चल रहा है और डी का स्त्रियों के चल रहा है, मतलब सी का एक और डी का दो होना चाहिए। तो सी का एक कहाँ दिख रहा है आपको, सी का एक यहाँ भी है, यहाँ भी है, और डी का दो दिख रहा है, तो ये आपका आंसर होगा डी। प्रश्न आया हुआ है ग्राम पंचायत के उप सरपंच के विषय में सही क्या है, ये पूछा जा रहा है। उप सरपंच के विषय में सही क्या है ये आपको बताना है। ठीक, कूट के माध्यम से है, मूलतः वह एक निर्वाचित पंच होता है, सही बात है। पहले तो पंच है वार्ड से निर्वाचित, तभी पंचों के माध्यम से वो उप सरपंच बनता है।
वह ग्राम पंचायत के सदस्यों द्वारा चुना जाता है, सही है। ग्राम पंचायत के सदस्य कहने का मतलब पंच, पंच लोग ही चुनते हैं, मतलब एक और दो हो गया सही। तीसरा की ओर आते हैं, इसे प्रत्यावर्तित किया जा सकता है, नहीं, राइट टू रिकॉल इसको नहीं करते हैं, केवल पंच और सरपंच को कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा गलत। उप सरपंच चुने जाने के बाद वह पंच के पद से त्याग पत्र देता है, गलत बात है, त्याग पत्र नहीं देगा, पंच से वो उप सरपंच बनता है पंचों के माध्यम से चुनकर, मतलब ये भी गलत हो गया। पंच और उप सरपंच के रूप में उसकी भूमिका दोहरी होती है, एकदम सही। वार्ड के लिए वो पंच होते हैं और पूरे ग्राम पंचायत के लिए उप सरपंच होते हैं। तो एक, दो और पांच ऑप्शन आप देख सकते हैं कहाँ है, डी में है, तो उत्तर होगा इसका डी। प्रश्न है, जनपद पंचायत और जिला पंचायत के अध्यक्षों में समानता क्या है? यहाँ पर समानता की बात कर रहे हैं कि समान प्रावधान। कूट के माध्यम से पहला कूट है, दोनों अप्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं, एकदम सही। दोनों का चुनाव जो है जनपद पंचायत के सदस्य अध्यक्ष को चुनते हैं, जिला पंचायत के सदस्य अपने अध्यक्ष को चुनते हैं, मतलब अप्रत्यक्ष है। दूसरा, दोनों मूलतः संस्था के सदस्य के रूप में चुने जाते हैं, सही है। जब इनका निर्वाचन होता है तो किसी निर्वाचन क्षेत्र से ये सदस्य निर्वाचित होते हैं। दोनों को अविश्वास प्रस्ताव से हटाया जा सकता है, एकदम सही, अविश्वास प्रस्ताव लाके हटाते हैं। दोनों समान जनता का प्रतिनिधित्व करते हैं, बिल्कुल गलत, समान जनता का प्रतिनिधित्व नहीं करते हैं। जो पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे है उसमें बताया गया है जिला पंचायत के एक निर्वाचन क्षेत्र में जनसंख्या का रेशियो होता है पचास हजार, मतलब एक जिला पंचायत का सदस्य पचास हजार जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करता है। वहीं जनपद पंचायत के निर्वाचन क्षेत्र में जनसंख्या का रेशियो होता है पांच हजार, मतलब एक जनपद पंचायत सदस्य पांच हजार जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करता है और ग्राम पंचायत में होता है सौ। तो आप देख सकते हैं कैसे समान हो सकता है। चौथा कूट बोला गया है दोनों समान जनता का प्रतिनिधित्व करते हैं, ये गलत है। तो आंसर आपका एक दो तीन होगा, देख सकते हैं आप ऑप्शन सी। प्रश्न आया हुआ है सही क्या है, किसी लघुत्तर नगरीय क्षेत्र के लिए नगर पालिका परिषद का गठन किया जाता है, एकदम सही है। बड़े नगरों के लिए नगर निगम, छोटे नगरों के लिए नगर पालिका, वहीं संक्रमणशील क्षेत्र जो गांव से शहर की ओर परिवर्तित हो रहे हैं उसके लिए नगर पंचायत। तो ये सही है। सही क्या है पूछा जा रहा है, सही है ये कथन। दूसरा कथन, किसी ग्रामीण क्षेत्र से नगरीय क्षेत्र में संक्रमणगत क्षेत्र के लिए नगर पालिका परिषद का गठन किया जाता है, गलत। मैं नगर पंचायत बोला हूं, नगर पालिका गठन नहीं करेंगे, नगर पंचायत का गठन करेंगे।
तीसरा कथन क्या बोल रहा है? किसी लघुत्तर नगरीय क्षेत्र के लिए नगर पंचायत का गठन किया जाता है। गलत, क्योंकि नगर पंचायत कहाँ गठित करते हैं? जो ग्रामीण से शहरी की ओर बदलते रहा हो, तो ये भी नहीं हो सकता है। चौथा कथन क्या बोलता है? किसी ग्रामीण क्षेत्र से शहरी क्षेत्र में संक्रमणगत क्षेत्र के लिए नगर पंचायत का गठन किया जाता है। एकदम सही, तो चौथा कथन सही है और पहला कथन सही है। ऑप्शन आप देख लीजिए, एक चार होगा मतलब सी। प्रश्न है क्या सही है, फिर से सही बताना है आपको। कथन है फिर से, जनपद पंचायत के सामान्य प्रशासन समिति का अध्यक्ष समिति के द्वारा चुना जाता है। बिल्कुल गलत। सामान्य प्रशासन समिति का जो अध्यक्ष होता है वो जनपद पंचायत का अध्यक्ष जो होता है वो पदेन सभापति होता है, चुना नहीं जाएगा, वो पदेन होगा, तो ये गलत हो गया। दूसरा कथन है जनपद पंचायत का उपाध्यक्ष शिक्षा समिति का पदेन सभापति होता है। एकदम सही, उपाध्यक्ष शिक्षा समिति का पदेन सभापति होगा, मतलब ये कथन सही है। दूसरा हमारा सही मिल गया। जनपद पंचायतों के अध्यक्ष जिला पंचायत के पदेन सदस्य होते हैं। हम पढ़ते हैं संरचना में, जिस जिला पंचायत में जितने जनपद पंचायत होंगे और उसके अध्यक्ष उसके पदेन सदस्य होंगे, मतलब तीसरा कथन भी सही है। अगला कथन है जनपद पंचायतों के अध्यक्ष जिला पंचायत के किसी समिति के सदस्य नहीं हो सकते। सही है, जब जिला पंचायत की समिति का गठन होता है तो उसकी संरचना में तो जनपद पंचायत के अध्यक्ष शामिल होते हैं, लेकिन उसकी समिति में शामिल नहीं होते हैं, मतलब ये भी कथन सही है। लास्ट कथन है पांचवा, जनपद पंचायत का अध्यक्ष सभी स्थायी समितियों का सभापति होता है। गलत है, तो आंसर क्या होगा? दो तीन चार। ऑप्शन आप देख लीजिए, दो तीन चार कहाँ है? तो बी में है, आंसर होगा इसका बी। प्रश्न आया हुआ है जिला पंचायत की समितियाँ और उनके कार्यों के संदर्भ में सुमेलित कीजिए। एक तरफ दिया हुआ है समिति और दूसरे तरफ दिया हुआ है उसका कार्य, आपको मैच करना है ए बी सी डी के रूप में। तो ए से उठाते हैं क्योंकि ए बी सी डी के रूप में आपको मैच करना है। देख सकते हैं आप, आप अस्पृश्यता निवारण, अस्पृश्यता निवारण जो है वो कनेक्टेड है शिक्षा समिति से, तो ए का हो जाएगा क्या? थ्री। अब देख रहे हैं कहाँ दो जगह थ्री है, और मिला लेते हैं। ग्रामीण जल प्रदाय, ये ग्रामीण जल प्रदाय का काम है संचार एवं संक्रम समिति का कार्य है, मतलब बी का हो जाएगा फोर, ए का थ्री बी का फोर, तो अब दिख रहा है आपको ए का थ्री बी का फोर यहाँ है, थ्री है यहाँ भी, लेकिन यहाँ वन हो गया है। अब आगे देखते हैं लेखा समिति, तो ये सामान्य प्रशासन समिति का कार्य है, मतलब सी का वन। और पशुपालन किसका काम है? तो कृषि समिति का काम है, मतलब डी का टू, तो आंसर होगा आपका डी। सही क्या है आपको बताना है। राज्यपाल एक संवैधानिक प्रमुख होता है, सही है, संविधान में इसका उल्लेख है, और राज्य का ये संवैधानिक प्रमुख है राज्यपाल, कार्यपाल और राज्य का कार्यपालिका प्रमुख भी होता है, कथन सही है।
राज्यपाल का कार्यकाल पांच वर्ष का होता है, सामान्य परिस्थितियों में पांच वर्ष का होता है। वहीं संविधान में बताया गया है कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत भी होते हैं, ये भी सही है। तीसरा, राज्यपाल सामान्यतः मंत्री परिषद की सलाह पर अपनी शक्ति का प्रयोग करता है, सही है, मंत्री परिषद की सलाह पर ये अपनी शक्ति का प्रयोग करता है। राज्यपाल मंत्री परिषद को किसी सलाह पर पुनर्विचार के लिए कह सकता है, ये गलत है। तो आपके तीन पूछ रहा है सही क्या है, तो तीन, शुरू के तीन सही होंगे, मतलब आंसर होगा इसका सी। प्रश्न आया हुआ है और ये करंट से रिलेटेड है, संसदीय सचिव किसके समक्ष अपने पद की शपथ लेते हैं? तो अभी राज्य सरकार के द्वारा पंद्रह संसदीय सचिव की नियुक्ति की गई और हमारे द्वारा जो करंट का वीडियो चलाया जा रहा था उसमें भी यह प्रश्न पूछा गया था। तो जिनके समक्ष शपथ लेंगे संसदीय सचिव, वो है आपका आंसर सी, मुख्यमंत्री। प्रश्न है, छत्तीसगढ़ राज्य की सीमा को निम्नलिखित में से कौन सा राज्य स्पर्श नहीं करता है? मतलब नियर बाय स्टेट कौन सा नहीं है छत्तीसगढ़ का? तो आंसर है इसका डी, बिहार नहीं है। प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा जिला कौन सा है? अगर हम बात करें तो अभी बोला जाए अट्ठाईस जिलों में तो गौरेला पेंड्रा मरवाही सबसे छोटा है, लेकिन ऑप्शन में गौरेला पेंड्रा मरवाही नहीं है, वो है दुर्ग। तो आंसर होगा आपका दुर्ग, बी। प्रश्न है, छत्तीसगढ़ राज्य विधानसभा की गणपूर्ति कितनी है? जब विधानसभा की बैठकें होती है तो गणपूर्ति होता है वन टेन। अब हमारे यहाँ विधानसभा सीट कितने हैं तो नब्बे, इसका वन टेन आप निकालेंगे तो मिलेगा नौ सदस्य। तो आंसर होगा आपका ए। प्रश्न है, गड़िया पहाड़ किस जिले में स्थित है? उत्तर होगा इसका कांकेर, ए आंसर। प्रश्न आया हुआ है, रायपुर जिला कांग्रेस कमेटी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका उत्तर है barrister C M Thakkar ji, C. प्रश्न आया हुआ है, छत्तीसगढ़ की खैरागढ़ रियासत के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? सत्य कथन आपको बताना है, जिसमें ऑप्शन दिया हुआ है पूर्व में इसे खोलवा परगना कहा जाता था, बी ऑप्शन दिया हुआ है यह गढ़मंडला शासक के नियंत्रण में था, अधीन था, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है यह राजनांदगांव रियासत का एक भाग था, चौथा ऑप्शन दिया इसे सैनिक सहायता के बदले में दिया गया था। इसका आंसर है वो है ए। यही जो है खोलवा कहलाता था, जो कालांतर में खैरागढ़ कहलाया, और इसको जो मंडला के शासक थे संग्राम सिंह और जो खैरागढ़ रियासत के आदि पुरुष संस्थापक कहलाते हैं लक्ष्मी निधि राय, लक्ष्मी निधि राय ने शौर्यता से पंद्रहवीं शताब्दी में इसको प्राप्त किया था, मंडला के शासक थे। ठीक, तो आंसर होगा इसका ए। रतनपुर के कलचुरी राजवंश की राजकुमारी का विवाह फणी नागवंश के किस राजा के साथ हुआ? तो हम पढ़ते हैं रामचंद्र देव, जो आपके फणी नागवंशी शासक थे चौबीसवें नंबर का, और उन्होंने कलचुरी राजकुमारी से विवाह किया था और उसी के उपलक्ष्य में मड़वा महल बनवाया था। तो रामचंद्र देव आंसर है इसका डी।
ब्रिटिश नियंत्रण काल में छत्तीसगढ़ के जमींदारों से लिए जाने वाले कर का नाम था। ब्रिटिश नियंत्रण काल बोल रहे हैं मतलब 1818 से 30 की अवधि, मतलब जब हमारे यहाँ मराठा शासन था और मराठा शासन की अवधि में टैक्स लगाया जाता था, जमींदारी क्षेत्रों से लेते थे, उसको बोलते थे टकोली। तो आंसर होगा इसका डी। प्रश्न आया हुआ है 10 अगस्त 1942 को छत्तीसगढ़ के रायपुर में हुई हड़ताल के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन दिया हुआ ए, राष्ट्रीय विद्यालय के विद्यार्थियों ने जुलूस निकाला और हड़ताल कराई, जिला कांग्रेस कमेटी की ओर से हड़ताल का आह्वान किया गया, शासकीय हाई स्कूल के विद्यार्थियों ने जुलूस निकाला और हड़ताल कराई, और ऑप्शन डी दिया हुआ है छत्तीसगढ़ कॉलेज के विद्यार्थियों ने जुलूस निकाला और हड़ताल कराई। तो हम पढ़ते हैं जब भारत छोड़ो आंदोलन, तो रायपुर की घटना पढ़ते हैं अगस्त में, 10 अगस्त को रणवीर सिंह शास्त्री जी के नेतृत्व में विद्यार्थियों का जुलूस निकलता है और वो विद्यार्थी रहते हैं छत्तीसगढ़ महाविद्यालय के। तो आंसर होगा इसका डी। प्रश्न आया हुआ है ग्राम सभा की बैठकों की अध्यक्षता करने के विषय में सही क्या है? ग्राम सभा, अब दो टाइप की ग्राम सभा होती है, अनुसूचित क्षेत्र के लिए, एक गैर अनुसूचित क्षेत्र के लिए। यहाँ पर अनुसूचित मेंशन नहीं है, मतलब सामान्य समझना है। ग्राम सभा की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो सरपंच करते हैं। सरपंच नहीं है तब उप सरपंच करते हैं। अगर दोनों नहीं है तब ग्राम सभा के बीच से एक ऐसे व्यक्ति को अध्यक्षता के लिए चुना जाता है जो उस बैठक की अध्यक्षता करता है। तो आप देख लेते हैं, कूट में दिया हुआ है कथन नंबर एक, सरपंच ग्राम सभा की बैठकों की अध्यक्षता करता है, एकदम सही। दूसरा कथन, सरपंच की अनुपस्थिति में उप सरपंच ग्राम सभा की बैठकों की अध्यक्षता करता है, ये भी सही है। सरपंच और उप सरपंच की अनुपस्थिति में वरिष्ठ पंच बैठक की अध्यक्षता करता है, ऐसा प्रावधान नहीं है, मतलब गलत है। सरपंच और उप सरपंच की अनुपस्थिति में ग्राम सभा का एक वरिष्ठ सदस्य बैठक की अध्यक्षता करता है, वरिष्ठता वाली कोई बात नहीं की गई है पंचायती राज अधिनियम में, मतलब ये भी गलत। आखिरी कथन है, सरपंच और उप सरपंच की अनुपस्थिति में ग्राम सभा में उपस्थित सदस्य अध्यक्ष का निर्वाचन करते हैं, वह बैठक की अध्यक्षता करता है, ये सही है। मतलब आपका कथन नंबर कौन सा, ये पांचवा कथन है, पहला, दूसरा और पांचवा। ऑप्शन आप देख रहे होंगे पहला, दूसरा, पांचवा कहाँ है, तो ऑप्शन सी में है, आंसर होगा सी। प्रश्न आया हुआ है, सुतनुका नामक देवदासी का उल्लेख किस शिलालेख में हुआ है? तो हम पढ़ते हैं एक प्राचीनतम नाट्यशाला हमारे छत्तीसगढ़ में, वो है सीता बेंगरा की गुफा। तो सीता बेंगरा की गुफा में सुतनुका नामक देवदासी का उल्लेख मिलता है। आंसर होगा इसका ए। प्रश्न है, राज्य लोक सेवा आयोग के विषय में सही क्या है? पीएससी के बारे में पूछा जा रहा है। इसके अध्यक्ष राज्यपाल के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं, कथन सही है। इसके सदस्य राज्यपाल के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं, ये भी कथन सही है।
इसके अध्यक्ष और सदस्यों को राज्यपाल निलंबित कर सकता है, डिसमिस कर सकता है, ये भी सही है। चौथा कथन, इसके अध्यक्ष और सदस्यों को राज्यपाल पदच्युत कर सकता है, गलत है, राष्ट्रपति ही हटा सकता है। तो ये दोनों नहीं होंगे, ये होंगे तीनों, तो आंसर होगा आपका सी, राष्ट्रपति के द्वारा ही हटाया जा सकता है। प्रश्न है, सरभपुरी राजवंश के किस राजा ने स्वर्ण मुद्राएं प्रचलित की थी? तो हम पढ़ते हैं प्रसन्न मात्र नाम का शासक, जिन्होंने अपनी स्वर्ण मुद्राओं में शंख, गरुड़, चक्र का अंकन किया था। तो आंसर होगा इसका प्रसन्न मात्र डी। रायपुर में वानर सेना का प्रमुख कौन था? जब हम पढ़ते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन का फेज टू 1932, तब पढ़ते हैं दो जगहों पर वानर सेना का गठन हुआ था, बिलासपुर और रायपुर। पूछा जा रहा है रायपुर, तो बलीराम दुबे जी जिनको आजाद बोलते थे उनके द्वारा नेतृत्व किया गया था। आंसर होगा आपका बी। प्रश्न है, ग्राम सभा की बैठकों में गणपूर्ति के लिए कौन उत्तरदायी है? किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ग्राम सभा की बैठक हो, कोरम हो उसमें? तो सरपंच और पंच को रिस्पॉन्सिबल बताया गया है पंचायती राज अधिनियम में। सरपंच और पंच मतलब एक और तीन, आंसर है आपका सी। प्रश्न है, विवाह का प्रकार जिसमें जाति के अंदर वैवाहिक संबंध बनाए जाते हैं, एक ही जाति में विवाह हो रहा है तो उसको बोलते हैं अंतःविवाही। आंसर है सी। कंपनी सरकार के खिलाफ परलकोट विद्रोह कब हुआ था? तो हम पढ़ते हैं परलकोट विद्रोह गेंद सिंह के द्वारा किया गया 24-25 में। तो यहां पर देखिए 25 दिया हुआ, 24 नहीं है, तो आंसर होगा आपका ए। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य राज्यपाल की विधायी शक्ति है? अध्यादेश जारी करना विधायी शक्ति में आता है, विधानसभा का अधिवेशन बुलाना ये भी विधायी शक्ति है, विधानसभा में आंग्ल भारतीय सदस्य का मनोनयन ये भी विधायी शक्ति है, और विधानसभा को संबोधित करना ये भी विधायी शक्ति है। मतलब चारों है, तो उत्तर होगा आपका डी। यदि हमारा प्रयास आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो पर कमेंट और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और अधिक से अधिक लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाइए। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।